लगता है हम बिग बॉस के इस गेम को कुछ जादा ही समश्ण लगे हैं क्योंकि हमें तो पहले से ही कह दिया था कि इस कपल वर्सिस सिंगल्स की थीम में कुछ दम नहीं है और देख लीजे ये थीम कुछ जादा वर्क भी रहे कर पारे अब पती-पतनी एक साथ है तो जाहिर सी बात है लडाई जगडे प्यार टकरार तो होना लाजमी है लेकिन बिग बॉस के गए में इन दोनों कपस के बीच को जादा बड़ी अजीब सी बाते होती नजर आ रहे है एक तरफ विक्की जर और अंकिता लुखंडे एक दूसरे से सिर्फ लड़ते और परसनल कॉमेंट्स करते नजर आते हैं तो दूसरी तरफ एश्वर्या शर्मा और नील भट नजर ही नहीं आ रहे हमें तो ये समझ नहीं आ रहा कि एश्वर्या और नील आखिर बिग बॉस अब हमने इतना बता दिया तो चले हम आपको ये भी बता देते हैं कि वो कॉल सा कंटस्टेंट है जो एवेक्ट होने जा रहा है अब हुआ यूँ कि bottom two में थी सोनिया और सना बिग बॉस ने घर के सभी सदस्यों को सोनिया और सना में से किसी एक कंटेस्टेंट को चुनने को खाए और जादतर लोगों ने सना को सेफ किया और सोनिया को बेघर करने का decision कर दिया सोनिया बनसल बिग बॉस 17 की पहली कंटेस्टेंट है जो घर से बेघर हो गई है जहाँ एक तरफ सोनिया बिग बॉस 17 के घर को अलविधा कहकर दूसरी तरफ नए हाउसमेट्स की एंट्री हो गई है मानस्वी ममगई और सामर्थ जुरिल आपको बिग बॉस के घर में नजर आ रहे होंगे अब मानस्वी के घर में आने से क्या होगा ये तो आपको आने वाले हफतों में पता ही चल जाएगा लेकिन एक बात तो तह है कि सामर्थ के आने से अभी शेक कुमार और ईशा मालवय के बीच बहुत कुछ होने वाला है आप सब हर साल बिग बॉस को बहुत क्लोजली फॉलो करते हैं और इस साल भी फॉलो कर रहे होंगे तो हम आप से ये वादा करते हैं कि आपको इस सीजन की सारी exclusive updates हम पहुचाते रहेंगे Stay tuned for all the exclusive information on the show's most recent developments and for all the latest happening in the entertainment world Do like, share and subscribe to our channel because we at Bombay Blues celebrate entertainment